पर संजय वर्मा साहब ने बैंड बजा के रख दी इन लोगों की।
इंडिया कनाडा को उसी लैंग्वेज में बात करेंगे जिस लैंग्वेज में वो बात कर रहे हैं।
यार ये चीज बड़ी ध्यान से हमको समझनी पड़ेगी। पोल खोल के रख दी उन्होंने वहां पर कनाडा के अंदर कनाडा की।
कनाडा में भारत के उच्च आयुक्त रहे संजय कुमार वर्मा ने कहा है कि कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो ने द्विपक्षीय रणनीतिक संबंधों को बर्बाद कर दिया है।
जो उनका मेन थीम था कि देखिए साहब, ये जो भी चीजें हो रही हैं ये एक पॉलिटिकली मोटिवेटेड चीज है और कोई भी एविडेंस हमारे हाथ में अभी तक नहीं आया।
तो भारत के जो हाई कमिश्नर थे कनाडा के अंदर, उन्होंने जाते जाते जस्टिन ट्रूडो जो है उसको बहुत इल्ज़ाम दिए।
भारत को इससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा। मैं फिर से बताना चाह रहा हूं, जो हिंदी समझ लेते हैं कनाडा में, जो भारतीय मूल के हैं, भारत को इससे क्या फर्क पड़ रहा है?
शायद इंडियन हाई कमिश्नर इस चीज़ को जस्टिफाई कर रहे हैं कि अगर आप अपने नेशनल इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए उन लोगों को टारगेट करते हैं जो दूसरे मुल्कों में बैठे हैं, तो मेरा जो नेशनल इंटरेस्ट है उस पर हम क्यों नहीं कर सकते भाई? एक क्वेश्चन इमर्ज।
जो रिएक्शन दिया है, जिस तरीके से दिया है, ये बिल्कुल ठीक था। और अगर हम दीगर ममालिक को भी देखें, अगर वो भी ऐसे इनिशिएटिव्स देना शुरू कर दें।
You cannot see, gone are the days when the so-called developed countries or Western Bloc would ask a developing country, you must do this, and they will run after them and do it. We are a rule of law country.
देखो, ज्यादा से ज्यादा क्या होगा, कनाडा के साथ डिप्लोमेटिक रिलेशंस खराब हो जाएंगे। अब कनाडा कोई सुपर पावर तो है नहीं। Neither Canada is an economic super power, neither Canada is a diplomatic super power, neither is Canada a military super power. तो हमें कोई ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। भारत को इससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा। मैं फिर से बताना चाह रहा हूं, जो हिंदी समझ लेते हैं कनाडा में, जो भारतीय मूल के हैं, भारत को इससे क्या फर्क पड़ रहा है? देखो, ज्यादा से ज्यादा क्या होगा, कनाडा के साथ डिप्लोमेटिक रिलेशंस खराब हो जाएंगे। अब कनाडा कोई सुपर पावर तो है नहीं। Neither Canada is an economic super power, neither Canada is a diplomatic super power, neither is Canada a military super power. तो हमें कोई ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, हमें कोई ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। हां, अलबत्ता कनाडा को फर्क पड़ेगा क्योंकि यहां से स्टूडेंट्स जाना बंद हो जाएंगे वहां पे, और वैसे ही काफी कमी आई है। और ये डिप्लोमेटिक रिलेशंस भारत ने खराब नहीं करे, ये कनाडा ने खराब करे। सिंपल सी बात है, मैं सरकार को बोलूंगा आप अपनी वहां पे हाई कमीशन की बिल्डिंग, ये सब ना कि डिप्लोमेटिक रिलेशन, ये ज्यादा हवा है, इसमें इसमें कोई दम नहीं है। Canada can do nothing for us. America का पिछलग्गू है वो। जब अमेरिका को पूंछ की जरूरत होती है वैक करने की, तो कनाडा को, कनाडा का, कनाडा की क्या औकात है यार? मुझे बात, कितना पैसा है कनाडा के पास ये बताओ, कितनी मिसाइल्स हैं कनाडा के पास, कितनी बड़ी फौज है कनाडा के पास, क्या डिप्लोमेसी है कनाडा के पास? वो जी सेवन का मेंबर है जी, सामने खड़े होकर बताओ यार हमें। तुम हमें धमकी दे रहे हो, तुमसे ज्यादा पैसा हमारे पास, तुमसे ज्यादा पैसा हमारे पास, तुमसे बेहतर डिप्लोमेसी, तुमसे बढ़िया आर्म्ड फोर्सेस हमारी।
India is a nuclear weapon state. सात सौ अरब डॉलर के फॉरेन एक्सचेंज, तुम किस मुंह से आके, मतलब क्यों? क्योंकि तुम गोरे हो, इसके अलावा कोई लॉजिक है? और ये जो सो कॉल्ड खालिस्तान कमांडो या लिबरेशन फिबरेशन, ये यही है पगलेट, वहां पे जाके ऊबर चलाते हैं ये लोग। ये ऊबर चलाने वाले हैं, अपना मीटर डाउन करके बीच में खालिस्तान खालिस्तान का नारा लगाएंगे। ये कुछ नहीं करना इन लोगों ने। मैं तो कह रहा हूं और ले जाओ, जितने ले जाने सब भरो कनाडा में, कनाडा को वर्ल्ड की क्राइम कैपिटल बना दो। सानू की यार।
अगली बात करते हैं जो खासकर मोदी साहब ब्रिक्स में जा रहे हैं, जो ये मैं इसका जाना चाहिए, बड़ा अच्छा मौका है और बहुत अच्छा कर रहे हैं, जा रहे हैं। बाईस और तेईस अक्टूबर के अंदर वहां ब्रिक्स में काजान के अंदर मुलाकात होगी और मैं समझता हूं कि वेस्ट के लिए बड़ा अच्छा है। जो इस वक्त वेस्ट ने मजाक शुरू कर रखा है भारत के साथ, जिसके पीछे मैं हमेशा ये कहता हूं भारत की तरक्की इनको चुभती है, भारतीय लोगों का इन्फ्लुएंस दुनिया के अंदर जो है वो गोरा इस वक्त हजम नहीं कर पा रहा है। ये बहुत बड़ा इशू और ये इशू इशू होता रहेगा। ये रिसेंट मजाक देखे आपने, ट्रूडो ने किया, फिर खुद ही स्पीच में इसने कहा कि हाँ हमारे पास प्रूफ कोई नहीं है, इंटेलिजेंस बेस्ड। और इंटेलिजेंस तुम्हारी किस चीज की है यार? इंटेलिजेंस तुम्हारी जो फाइव आई बनाते हो, कभी सिक्स आई बनाते हो, कोई शवाहिद मौजूद नहीं है वहां पे ट्रूडो के पास। लेकिन ये कि उसने इतना बड़ा एक काम किया है कि हाई कमिश्नर संजय कुमार वर्मा को कहता है ये they are in criminal activities. चले, लेकिन ब्रिक्स में जाना चाहिए, जाएंगे मोदी साहब, जाके गले मिलेंगे पुतिन से तो ठंड पड़ जाएगी वेस्ट को भी और सबको। क्योंकि इस देखें बात ये होती है आ, अगलों की उनकी इकानमी दुनिया की पांचवी इकानमी है।
बिल्कुल।
2000 और उस वक्त 2047 तक उनकी 30 ट्रिलियन की इकानमी होगी, तीसरी बड़ी इकानमी। तो ये इस तरह के ये चौंचले जो कर रहे हैं इनको आ, पता तो खैर वो बैक फुट पे तो आ गए ट्रूडो साहब, लेकिन इट्स टू लेट मेरे ख्याल में, डैमेज हैज बीन डन। और इसमें आ, उनका वैसे भी मैंने कहा था इसका कोई माने नहीं रखता इस वक्त जो बाइडन और ट्रूडो का, जब कहते हैं ना कि इसको कहते हैं लैम डक प्रेसिडेंट, कि वो उसके पास कोई इख्तियार नहीं, पॉपुलैरिटी नहीं, कोई ऐसा कद, ऐसा कदम उठा नहीं सकता जो मुल्क के लिए वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लूज कर चुके। ये तो बड़ी मुश्किल से सरवाइव कर पाया पिछले दिनों अपना वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस। लेकिन मैं समझता हूं कि मोदी साहब का जाना बहुत जरूरी था, उसमें वो बहुत अच्छा कर रहे हैं, जा रहे हैं, आ, और आ, इनको भी पता चलना चाहिए कि India has options, Bharat has options.
बिल्कुल ऐसा ही, लेकिन सर साथ-साथ अगर हम देखें कि इज़राइल और हमास के बीच में भी एक बार फिर आपने देखा कि हमास का लीडर जो है वो मारा गया है। टेंशन बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। दूसरी तरफ इज़राइल के जो हैं नेतन्याहू, उनका भी कहना है कि उन पर अटैक होने मतलब किया जाने किया जाने की कोशिश की गई है।
कोशिश की गई है, ड्रोन के जरिए उनके ऊपर अटैक करने की कोशिश की गई है, इसराइल की तरफ से खबर आई है।
हम्म।
लेकिन इसमें आरजू जो मैं टोटल इस सारे वाकया जो इस वक्त लेबनान के अंदर हो रहा है, गाजा के अंदर हो रहा है, और उन्होंने कह दिया है कि हम ईरान को भी खंडरात बनाने की सलाहियत रखते हैं। इसके पीछे है क्या? इसके पीछे सिर्फ एक चीज है, आपकी तालीम और साइंस से नफरत। अब्बासियत दौर था इराक के अंदर, जब वो खत्म हुआ, हलाकू खान ने जब वहां की लाइब्रेरियन जला दी, उसके बाद आपने साइंस से बाइकाट कर दिया। हम लोग तो खैर देखें, एक मैं ये जरूर कहूंगा कि भारत बहुत एडवांस था, भारत के पास नॉलेज बहुत था, पैसा भी बहुत था, और यही एक मसला बना था जिसकी वजह से वो ब्रिटिश कॉलोनी बन गया। शर्मिंदगी की बात है कि ईस्ट इंडिया कंपनी जो कि ताकत भी नहीं थी, एक एक ट्रेडिंग कंपनी थी जिसने आके टेक ओवर कर लिया था। लेकिन उसके नुकसानात आपको क्या है, आ, सब कॉन्टिनेंट के मुसलमान को हमारे हमारा इशू मौलवी मुल्ला, और वो भी तालीम याफ्ता नहीं है। तालीम याफ्ता ना होने की वजह यह है कि उसने पहले इंग्लिश पे फतवे दिए, जो इंग्लिश पढ़ेगा काफिर हो जाएगा, जो लाउड स्पीकर पे फतवे दिया, इंसान के चांद पे जाने पे बातें की, और आज भी पाकिस्तान के अंदर हालात यही। आप कहते हैं सियासत नहीं है, जिहाद है, लेकिन जिहाद गुर्बत के खिलाफ नहीं करनी, अपनी जहालत के खिलाफ जिहाद नहीं करना। लफ्ज जिहाद यूज करना for political gain, political reasons, गलत बात। और खुद के बच्चे लंदन पढ़ाने, यहां के बच्चों को कहना कि तुम जिहाद करो, बाहर निकलो, मैं तुम्हें हकीकी आजादी दूंगा, लेकिन अपने बच्चे लंदन में एंजॉय कर रहे हैं, वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पढ़ रहे हैं। तो ये सारा आपका पैंतालीस हजार इस वक्त जो गाजा में उन्होंने गाजर मूली की तरह काट के रख दिया है, कभी उनके पेजर फट रहे हैं, कभी वाकी टाकी फट रहे हैं, फट इसलिए रहे हैं, साइंस से दूरी है, तालीम से दूरी। नौ मिलियन पॉपुलेशन है इसराइल की, पूरी दुनिया घुटने के बल है। दो बिलियन आप हैं, दुनिया के ताकत नहीं, ताकतवर तो नहीं, गलत लफ्ज इस्तेमाल कर, दुनिया के अमीर तरीन लोग आप हैं। कौन? मिडल ईस्ट वाले। दुनिया के ताकत में इस वक्त देखे, कल परसों मैं लिस्ट देख रहा था, दुनिया का तीसरा रिचेस्ट कंट्री इज यूएई, लेकिन उनके पास क्या है आज? सऊदीज, कुवैतीज और यूएई के पास क्या है? उनके पास सात सात बीवियां हैं, पचास पचास बच्चे हैं। उन मुल्कों के अंदर एक भी ऐसा स्कूल नहीं बना सके इस पैसे के साथ जहां कोई दूसरा बंदा जाके तालीम हासिल कर सके। अपने
सर वो तो काम भी नहीं कर।
दीप सिंह सिद्धू एक टेररिस्ट, कनेडियन टेररिस्ट, मैं खालिस्तानी टेररिस्ट वर्ड यूज नहीं करूंगा, कनेडियन टेररिस्ट जो कि उनकी बॉर्डर ऑर्गेनाइजेशन के साथ काम करता है। वो भारत की टेररिस्ट्स की जो लिस्ट है उसका एक अहम हिस्सा है, उस फहरिस्त में उसका भी नाम है, यानी कि भारत कहता है कि ये बंदा टेररिस्ट है।
वो वहां पे एक्चुअली कैनेडियन गवर्नमेंट के लिए काम करता है और भारत ने बोला है कि इसको सौंपो हमें। कितना सेंसिटिव मामला है ये। देखिए यही चीज होती है, कनाडा वालों ने क्या गलती करी है मैं आपको बता रहा हूं। देखिए भारत को तो क्या ही नुकसान पहुंचाएंगे, हमारे डिप्लोमेट्स को धमकी दे देंगे ज्यादा से ज्यादा, हम अपने डिप्लोमेट्स हटा लेंगे, फिर खाली बिल्डिंग को धमकी देते रहना तुम लोग, तुम खाली बिल्डिंग को धमकी देते रहना, हमें कोई दो रुपए का फर्क नहीं। संदीप सिंह सिद्धू, इसको सनी भी कहते हैं, और क्या बोलेंगे उसको, सनी तो बोलेंगे संदीप को, तो सनी बोल दिया भैया उसको, ठीक है। ये कनाडा की बॉर्डर सर्विसेज एजेंसी के लिए काम करता है और इसको सुपरिटेंडेंट प्रमोशन भी दिया था। ये कैनेडियन बॉर्डर सर्विसेज एजेंसी का ये बंदा है, फ्यूजिटिव टेररिस्ट्स की लिस्ट में है, जिसको इंडिया रिक्वेस्ट कर चुका है रिटर्न में कनाडा से कि ये बंदा जो है ये यहां पे ऐसी हरकत करके गया है, मर्डर खून खराबा करके गया है, टेररिज्म करके गया है, भारत से भाग कर गया है, इसको भारत को हैंड ओवर करो, ठीक है। अच्छा, ये पाकिस्तानी आईएसआई का एजेंट है और खालिस्तान लिबरेशन फ्रंट का ये मेंबर है, और लखबीर सिंह रोडे जो खालिस्तान लिबरेशन फ्रंट का जो टेररिस्ट था, जो कि पाकिस्तान में बेस्ड था, उसके साथ टच।
तो भारत के जो हाई कमिश्नर थे कनाडा के अंदर, उन्होंने जाते जाते जस्टिन ट्रूडो जो है उसको बहुत इल्ज़ाम दिए हैं। और एक तो उन्होंने एक कनाडा के टीवी है सीटीवी, उनको इंटरव्यू दिया और ये एक मैं समझता हूँ कि उन्होंने जिसे कहते हैं ना द लास्ट ब्लो वो दिया है। और मज़े की बात यह है कि उन्होंने ये एक चीज़ कही है, उन्होंने कहा है कि क्या जी सेवन के जो ममालिक हैं वो एक्स्ट्रा जुडिशियल मर्डर्स में इन्वॉल्व नहीं थे? भारत को क्यों कहा जा रहा है, लेकिन हमें कहा जा रहा है कि क्यों कर रहे हैं। अच्छा, इसमें एक क्वेश्चन ये भी पैदा होता है कि शायद इंडियन हाई कमिश्नर इस चीज़ को जस्टिफाई कर रहे हैं कि अगर आप अपने नेशनल इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए उन लोगों को टारगेट करते हैं जो दूसरे मुल्कों में बैठे हैं, तो मेरा जो नेशनल इंटरेस्ट है उस पर हम क्यों नहीं कर सकते भाई? एक क्वेश्चन इमर्ज करता है ये। जो बात उनका करना है कि क्या जी सेवन कंट्रीज ने एक्स्ट्रा जुडिशियल मर्डर नहीं किए और उसके बाद दुनिया ने उनका क्या कर लिया। अब क्वेश्चन ये है कि इंडिया ने जो एक्स्ट्रा जुडिशियल मर्डर पाकिस्तान में की है, मिसाल के तौर पे, अगर आपको याद हो कुछ अर्सा पहले पाकिस्तान ने तो कुछ नहीं कहा ना, क्योंकि पाकिस्तान तो आर्क राइवल था, ठीक है जी, पुरानी 77 ईयर्स की जनाब एक हॉस्टिलिटी चली आ रही है, पाकिस्तान ने कुछ नहीं कहा और पाकिस्तान ने कहना क्या था, ठीक है। लेकिन क्वेश्चन ये है कि यही काम अगर कनाडा और अमेरिका में होगा तो वो बोलेंगे, क्योंकि वो कह लेंगे कि हम तो आपके साथ डेमोक्रेसी थे, आपने हमारे साथ क्या किया। इंडिया सारी बात है इस चीज में उनको और इंडिया की आपस में ठन गई। अब इंडिया कह रहा है कि ये जो खालिस्तानी एक्सट्रीमिस्ट हैं इनको कनाडा में क्यों इनकरेज करते हैं आप लोग? अच्छा, ये सवाल उनका बड़ा जेन्युइन है कि क्यों खालिस्तानी एक्सट्रीमिस्ट जो है उनको आप इनकरेज करते हैं, क्यों, why you make them like this, वो क्यों ऐसे करते हैं?
क्यों खालिस्तानी जो एक्सट्रीमिस्ट हैं उनको ऐसे किया जाता है, उनको जो है वो प्रोवोक किया जाता है, ठीक है। और सबसे बढ़ के वो जो हाई कमिश्नर साहब जो थे वो एक तो ज़ाहिर बात है वहाँ से आ गए हैं, वो कहते हैं हमारे साथ एविडेंस ही नहीं थी और ये सारे की सारी पॉलिटिकली मोटिवेटेड गेम है। अच्छा, ज़ाहिर बात है had it just been Canada तो आप कह सकते थे ये पॉलिटिकल मोटिवेटेड है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि समहाउ क्योंकि इसमें अमेरिकन इन्वॉल्व है और इंडिया का वो कनाडा कहता है कि आप अमेरिका के साथ तो तमाम किस्म के कोऑपरेशन कर रहे हो, हमारे साथ कोई कोऑपरेशन नहीं करते। कनाडा के साथ कोऑपरेशन कर, अमेरिका के साथ कोऑपरेशन चल रहा है, उनको बता रहे हैं उन्होंने
तो सफारती तौर पे पहली दफ़ा कनाडा और भारत के दरमियान इतनी कशीदगी पैदा हुई है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
अब भारत के पास एक होता है रिएक्ट करने का आजकल। तो अब भारत ने ये धमकियां देना शुरू कर दी हैं कि ट्रूडो साहब ने चूंकि ये पब्लिकली सारा मामला किया है तो ये मुनासिब नहीं था और बकौल भारत के के ये जो है कोई शवाहिद हमारे साथ नहीं शेयर किए।
बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म।
अब जब भारत कनाडा के साथ डील करता है तो उसका रवैया ज़रा मुख्तलिफ होता है, अब जब अमेरिका के साथ डील करता है तो ज़रा रवैया मुख्तलिफ है। अमेरिका ने जो ही कहा ना या ये विकास यादव का जो कि भारत की कस्टडी में है, तो भारत ने फौरी तौर पर एक डेलीगेशन भिजवाया।
हम्म।
ये भी याद रहे कि पन्नून के वाक़ये में भारत ने एक इंक्वायरी कमेटी भी, हाई लेवल इंक्वायरी कमेटी भी कॉन्स्टिट्यूट की थी, जिसका अभी तक कोई रिजल्ट शेयर नहीं किया गया।
हम्म। बिल्कुल।
और अमेरिका को यही शक है कि ये जो इस वक्त नहीं कर रहे।
वजह है कि खालिस्तानी एक्सट्रीमिज्म जो है इंडियंस कहते हैं कि प्रमोट हो रही है वहाँ पर, ठीक है जी। सो ये वो अब कैनेडियन इंडिया के हाई कमिश्नर वहां से निकलते निकलते जिसे कहेंगे ना वो सारा कुछ कर गए। सो इसमें वो जाहिर बात है ये जो हाई कमिश्नर साहब को एक्सपेल किया गया संजय कुमार वर्मा साहब को, उन्होंने और भी बहुत सारे इल्ज़ाम लगाए हैं। वो उन्होंने कहा जी कि बहुत सारे तकरीबन सत्ताईस एक्सट्रेडिशन के केसेस हैं जो बेसिकली इंडिया और कनाडा के दरमियान प्रॉब्लम है, और वो कह रहे हैं कि हमारा जो कोर कंसर्न है वो कनाडा को अंडरस्टैंड करना चाहिए और सिंसियरली अंडरस्टैंड करना चाहिए। और वो कह रहे हैं कि हमारी ये कैनेडियन, ये कनाडा के अंदर जो इंडिया के हाई कमिश्नर थे वर्मा साहब, उन्होंने ये जब इंटरव्यू दिया तो मेरा ख्याल है कि वो समझ रहे थे, इंडियंस ये समझते थे कि हमारा मुकदमा कैनेडियंस तक कैसे पहुंचे, क्योंकि दो चीज़ें मैं आपको बात बताऊँ, इंडियंस अपना मुकदमा इंडियंस तक तो बहुत अच्छे पहुंचा सकते हैं कि वो जो बात कर रहे हैं टका के कर रहे हैं और इंडियन अवाम जो है वो they are buying the case of Indian government, वो उसके केस को बाय कर रहे हैं। लेकिन how to tell the Canadians के इशू क्या है।
ताकि कल को जस्टिन ट्रूडो की ये जो vote bank politics as India is saying, इसको हम डैमेज कर सकें। ये एक क्वेश्चन है, दिस इज समथिंग सिग्निफिकेंट चीज़ है। uh, मुझे तो ये काफ़ी सिग्निफिकेंट लगती है कि देखें अब ये जो uh, जिसे वो कहते हैं ना, uh, अब ये सत्ताईस छब्बीस लोग एक्सट्रेडिशन की फाइल्स उन्होंने रखी हुई हैं। अब ये परमानेंट चीज़ है, मैं आपको बात बताऊं, परमानेंट चीज़ है। अब होगा क्या, ये ऐसे ही है जैसे इंडिया पाकिस्तान को कहता रहता था ये बंदा हमारे वाले करो, दाऊद इब्राहिम इधर करो जी, फलाना मौलवी इधर करो, फलाना जो है मुजाहिद इधर करो। जाहिर बात है इंडिया की वो थी कश्मीर के हवाले से, ठीक है। अब यही चीज़ वो वो उधर कर रहे हैं, क्योंकि ये देखिए इंडिया को जो पाकिस्तान के मसले थे वो थे faith faith based, as Indians are saying faith based militants हैं। जो इंडिया को कनाडा के साथ मसला है वो है प्योरली प्योरली एक एथनिक इशू है, ठीक है, एक प्योरली एक डिफरेंट चीज़ है वो। उसको कह रहे हैं ये छब्बीस सत्ताईस लोगों की फाइलें हैं और ये ख़त्म नहीं होंगी, मैं आपको बात बताऊं। और India will be more consistent. Canadians तो भूल जाएंगे, कैनेडियंस का क्या है, वो तो जस्टिन ट्रूडो अभी इलेक्शन हार गया तो मसला ठीक हो जाएगा, ठीक है, पियर पोलिवियर या बाकी कोई और आ जाता है तो शायद चीज़ें बेहतर हो जाएगी। लेकिन मेरा नहीं ख्याल अमेरिकन ये होने देंगे। अमेरिकन चाहेंगे कि आप थोड़ा सा इनको दबा के रखें। मेरी एक ऑब्जर्वेशन है इस चीज़ में, I am wrong on this. मैं।